अंबरनाथ में एक AC टाउन्शिप जहां 15 टावर्स OC रेडी है, मौडर्न आमेनिटीस के साथ MIDC वाटर सप्लाई भी है और जहां 1BH के 20 लाक्स आल इंक्लूज़ू से शुरू होता है, जी हां मैं बात कर रही हूं अंबरनाथ के Mohan Nano Estate इस प्रोजेक्ट की, मैं हूँ टेजस विनी और Property Guru चानल में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं अंबरनाथ वेस्ट का Mohan Nano Estate यह प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट हमने जब लास्ट आम देखा था तब इस प्रोजेक्ट का क्लब हाउस रेडी नहीं था और आज के वीडियो में हम इस क्लब हाउस की पूरी वीडियो टूर करने वाले हैं और साथी साथ इस प्रोजेक्ट के सैंपल फ्लाट्स भी देखने वाले हैं इस क्लब हाउस में स्वीमिन पूल से लेके मिनी थियटर तक की सारी अमेनेटीज दी गई है तो और समय ना लेते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो मोहन नानो इस्टेट ये प्रोजेक्ट अमबरना स्टेशन से 2.2 किलोमिटर की दूरी पे है और यहां आने के लिए शेरिंग उटो और कॉम्पलेक्स की बस फैसिलिटी भी अवेलेबल है करते है बसमिटार में उट था जटेश झाल झाल गाईज अब हम पहुँच चुके हैं Compact 1 BHK के सैंपल फ्लाट में आप देख सकते हैं इस लिविंग रूम के साथ एक अटाच बालकनी दी गई है जहां से हमें पूरा कॉंपलेक्स का व्यू नजर आता है यहां पे आप देख सकते हैं यह लिविंग रूम काफी जादा स्पेशियस है और यह रहा आपका किचन इस किचन में ग्रैनाइट किचन प्लाटफॉर्म विस्टेलने स्टिल सिंग दिया गया है और डैडो टाइल्स भी दिया गया है यह रहा कॉमन वाश रूम विद अटाच वाश बेसीन और अटाच वेस्टेन टॉयलेट यहां पे है वाटर स्टोरे स्पेस और यह रहा आपका बेडरूम गाईस इस बेडरूम में 2x2 फ्लोरिंग विट्रिफाइट टाइल्स का इस्तमाल किया गया है यहां से हमें पूरा कॉम्पलिक्स विउ नजर आता है और उपर दिया गया है लॉफ्ट और अभी हमने एंट्री कर ली है 1BHK के सैंपल फ्लाट में इस बालकनी से हमें एक अमेजिंग विउ नजर आ रहा है जो की है अमबरनाच सिटी विउ शाम की चाय के साथ आप ये विउ बारिश के टाइम पे बहुत जादा एंजोई कर सकते हैं यह रहा अपना लिविंग रूम और इस लिविंग रूम के सामने ही हमें दिखाई दे रहा है डाइनिंग स्पेस भी दिया गया है अब चलते है किचन की ओर ये रहा आपका किचन जो की फुली डैडो टाइल्स के साथ बना हुआ है इस किचन में हमें गाईस यहाँ पे सेम यह तो है ही और यहाँ पे एक्जास्ट फैन का पॉइंट है और ये रहा आपका किचन प्लैटफॉर्म उपर दिया गया है लॉफ्ट और यहाँ पे गाईस फ्रिच पॉइंट विद फ्रिच स्पेस दिया गया है अब चलते है ड्राइ स्पेस एरिया की और जो की सेपरेटली आपको यहाँ पे मिलता है और ड्राइ स्पेस एरिया भी काफी बड़ा है यहाँ पे आप आपके वाशिंग मशिन वगेरा रख सकते हो यह रहा आपका common washroom जिसमें western toilet attached है और wash basin भी attached है गाईज यहाँ उपर दिया गया है water storage space और finally बढ़ते हैं अपने bedroom की ओर यह रहा आपका bedroom जो की काफी ज़ादा बड़ा है और bed रखने के बाद भी काफी ज़ादा space यहाँ पे बचने वाली है यहाँ पे एक standing balcony दी गई है और यहाँ का view भी बहुत ही ज़ादा प्यारा है गाईज Mohan Nano Estate इस project में दो अलग-अलग type के 1BH के है और उसका price जानने के लिए उपर दिये गए नंबर पे call करे So guys आज के वीडियो में हमने देखा Mohan Nano Estate इस project का 1BH के और compact 1BH के का फ्लाइड अगर आपके friends और family में से कोई ऐसे ही 1BH के और compact 1BH के apartments देख रहा हो तो उनके साथ इस वीडियो का link share करना बिल्कुल भी नहीं भुलना अगर आपको यह वीडियो के regarding या फिर इस project के regarding कोई भी doubt या query हो तो आप उपर दिये गए number पर definitely call कीजे और आप comment box में भी मुझे आपके doubts पूच सकते है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो please like कीजे, subscribe कीजे Property Guru चानल को और देखते लिए Property Guru, thank you for watching this video guys आपको यह वीडियो के अपको तो आपको यह वीडियो कीजे है